नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 18 जून शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में ईडी के विरोध में कांग्रेस की ओर से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। जयपुर व जोधपुर सहित समस्त जिलों में कांग्रेस ईडी के विरोध में प्रदर्शन कर रही है। वहीं दूसरी ओर जोधपुर स्थित मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बड़े भाई अग्रसेन गहलोत के घर और फार्म हाउस पर सीबीआई की दिल्ली टीम ने छापा मारकर कार्रवाई शुरू की है। सीएम गहलोत के बड़े भाई के घर और फार्म हाउस पर सुबह पहुंची दिल्ली सीबीआई की टीम ने कई नेताओं में भी खलबली मचा रखी है। राजस्थान में अजमेर जिले की ब्यावर नगर परिषद के सभापति नरेश कनौजिया को आज स्वायत्त शासन विभाग निदेशालय ने प्रथम दृष्टया दोषी मानते हुए निलंबित कर दिया है। राज्य स्वायत्त शासन विभाग के निदेशक एवं संयुक्त सचिव हृदयेश कुमार शर्मा ने शुक्रवार को जारी निलंबन आदेश में कहा कि सभापति कनौजिया के खिलाफ अनियमितताएं, भ्रष्टाचार करते हुए बिना संशोधित लेआउट प्लान के पट्टे जारी करने में दोषपूर्ण आचरण सामने आया है। केंद्र सरकार के उपभोक्ता मामले विभाग ने विज्ञापन एजेंसियों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। कंपनियां भ्रामक विज्ञापन के जरिए उपभोक्ता के साथ धोखा नहीं कर पाएंगी। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण ने कुछ दिशा निर्देश जारी किए हैं। इनके तहत भ्रामक विज्ञापनों पर न केवल रोक लगाने की कोशिश की जाएगी, बल्कि उपभोक्ताओं के हित की रक्षा होगी। सिरोही जिला उपभोक्ता आयोग के सदस्य रोहित खत्री ने बताया कि भ्रामक विज्ञापनों से पीड़ित उपभोक्ताओं की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए ये निर्देश जारी किए गए हैं। राजस्थान में फिर से बिजली संकट गहरा गया है। अघोषित और घोषित बिजली कटौती का दौर फिर से शुरू हो गया है। शहरी इलाकों में दो घंटे और ग्रामीण कस्बाई इलाकों में चार घंटे तक बिजली गुल होना शुरू हो गई है। ग्रामीण इलाकों में घोषित तौर पर तीनों बिजली कंपनियां जयपुर, जोधपुर और अजमेर विद्युत वितरण निगम रोस्टर के आधार पर फीडर चलाकर करीब दो करोड़ पाँच लाख यूनिट तक रोजाना बिजली कटौती कर रही है। प्रदेश में उनतीस करोड़ बत्तीस लाख यूनिट प्रतिदिन डिमांड है, जबकि सत्ताईस करोड़ अट्ठाईस लाख दो हजार यूनिट तक बिजली सप्लाई कंपनियां दे पा रही हैं। राजस्थान में पाइपलाइन से घरेलू गैस कनेक्शन देने की योजना पर गहलोत सरकार ने काम शुरू कर दिया है। अगले आठ साल में छियानवे लाख पाइपलाइन से एलपीजी गैस कनेक्शन दिए जाएंगे। जयपुर शहर में पाइपलाइन से घरेलू गैस कनेक्शन की शुरुआत मार्च 2023 से होगी। आठ साल में प्रदेश में एक हजार एक सौ सतासी सीएनजी स्टेशन भी लगाए जाएंगे। इनसे गैस की सप्लाई शहरी इलाकों में होगी। वहीं कनेक्शन का रजिस्ट्रेशन फिलहाल फ्री होगा। सीएम अशोक गहलोत के एडवाइजर डॉक्टर गोविंद शर्मा ने यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा, प्लानिंग तैयार कर पाइपलाइन से घरेलू कनेक्शन देने वाली कंपनियों को टाइम बाउंड तरीके से इम्प्लीमेंटेशन के निर्देश सरकार ने दे दिए हैं।
कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के भाई के यहां सीबीआई छापे और अग्निपथ स्कीम को लेकर केंद्र सरकार पर सवाल खड़े किए हैं। डोटासरा ने कहा कि मुख्यमंत्री दिल्ली थे तो उनके भाई अग्रसेन गहलोत पर सीबीआई का छापा डालकर उन्हें डराने का प्रयास केंद्र सरकार कर रही है। देश के लोगों को यह देखना बाकी था कि आपातकाल की घोषणा नहीं होते हुए भी मोदी और अमित शाह आपातकाल लगा सकते हैं। यही इन दिनों में सरकार दिखा रही है। राजनीतिक प्रतिशोध के आधार पर कार्रवाई कर रहे हैं। डोटासरा प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत इस बार आगामी 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस योग फॉर ह्यूमैनिटी थीम पर मनाया जाएगा। उदयपुर के जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के सफल क्रियान्वयन, विभिन्न व्यवस्थाओं एवं तैयारियों के संबंध में विभिन्न विभागों को अलग-अलग दायित्व सौंपे हैं। मीणा ने राज्य सरकार के निर्देशानुसार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर जिला, ब्लॉक एवं ग्राम स्तरीय कार्यक्रम आयोजन के संबंधित समस्त व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने हेतु विभिन्न विभागों को दायित्व सौंपते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। बारह में भारतीय किसान संघ ने लहसुन खरीद शुरू करने, गत वर्ष का खरीफ फसल का बीमा क्लेम एवं आपदा राहत की मांग को लेकर ढोल बजाकर मिनी सचिवालय पर हल्ला बोला। किसान संघ के कार्यकर्ता धान मंडी में इकट्ठा होकर गले में लहसुन लटकाकर ढोल बजाते हुए मिनी सचिवालय पहुंचे थे, जिन्होंने मांगे पूरी न होने पर जिले भर के किसानों द्वारा मिनी सचिवालय के घेराव की भी चेतावनी दी है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का कहना है कि जम्मू कश्मीर में इस साल यानी 2022 के अंत तक चुनावी प्रक्रिया शुरू हो सकती है। केंद्र शासित प्रदेश में परिसीमन हो गया है। अब जम्मू में तिरालीस और कश्मीर में विधानसभा की सैंतालीस सीटें होंगी। बता दें कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह दो दिन के दौरे पर जम्मू कश्मीर गए हैं। जोधपुर के सात बिजनेसमैन के यहाँ इनकम टैक्स की कार्रवाई दूसरे दिन भी जारी है। करीब 250 टैक्स कर्मियों व 80 पुलिस कर्मियों की टीम ने गुरुवार सुबह रेड की थी। गुरुवार देर रात तक कार्रवाई चली। शुक्रवार को दूसरे दिन भी यह कार्यवाही जारी रही। अधिकारियों के अनुसार प्रारंभिक जांच में मुंबई से हवाला का लिंक सामने आया है। इनके यहाँ से तीन करोड़ रुपए कैश समेत प्रॉपर्टी समेत कई डॉक्यूमेंट मिले हैं। हवाला लेन देन से जुड़े इन सातों कारोबारियों ने आय से ज्यादा संपत्ति बना रखी है। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 से पहले अब राजनीतिक कद दिखाने और जताने की होड़ शुरू हो गई है। इसी के चलते अब नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने अपना दांव चल दिया है। ऐसे में गुलाबचंद कटारिया के निमंत्रण पर अब 26 जून को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उदयपुर आएंगे। वे यहां पन्ना धाय की विशाल मूर्ति का अनावरण करेंगे। उदयपुर में नगर निगम ने गोवर्धन सागर के किनारे 10 करोड़ की लागत से एक पार्क बनाया है। इसी पार्क में पन्ना धाय, उदय सिंह और चंदन की मूर्ति भी बनाई गई है।
जयपुर में सांगानेर के मुहाना में सिद्धपीठ धाम स्थित श्री पशुपतिनाथ महादेव मंदिर का पाटोत्सव कमलेश जी महाराज गायत्री भवन सांगानेर वालों के सानिध्य में 14 जून को मनाया गया। पाटोत्सव के उपलक्ष्य में आचार्य पंडित बाबूलाल एवं विद्वानों द्वारा मंदिर में रुद्री पाठ, रुद्राभिषेक और वाल्मीकि सुंदरकांड का पाठ किया गया। मुहाना के प्रमुख मंदिरों में छप्पन भोग भगवान को अर्पित किए गए। वहीं मुहाना के सरपंच शंकरलाल सैनी द्वारा मंदिरों में फलाहार अर्पित किए गए। आयोजित कार्यक्रम में पूर्व महापौर विष्णु लाटा एवं सैकड़ों गणमान्य लोगों ने पंगत में बैठ प्रसादी ग्रहण की। केंद्रीय नारकोटिक्स ब्यूरो कोटा की टीम ने जालोर के सांचोर कस्बे में एक दवा के होलसेल व्यापारी के छापा मारा। गोदाम से दर्द निवारक गोलियों की बड़ी खेप मिली है। टीम ने गोदाम से टैबलेट और इंजेक्शन जब्त किए गए हैं। इसे नारकोटिक्स ड्रग कहते हैं। इसे बिना परमिशन नहीं बेचा जा सकता। छापेमारी में जब्त दवा में निर्माता फर्म का नाम नहीं था, साथ ही गोलियों के स्ट्रिप पर दर्ज विवरण भी मिटा हुआ था। इसे गैर कानूनी रूप से बनाकर अवैध रूप से ब्लैक मार्केट में बेचा जा रहा था। टीम ने मौके से एक सौ नवासी किलो 23 ग्राम वजनी कुछ चार लाख उनहत्तर हजार छह सौ नौ गोलियां जब्त की हैं। राजस्थान में अजमेर जिले की नसीराबाद नगर पालिका के चेयरमैन शारदा मित्तलवाल के खिलाफ शुक्रवार को अविश्वास प्रस्ताव स्वीकृत हो गया। नसीराबाद नगर पालिका कक्ष में पीठासीन अधिकारी राकेश गुप्ता की देखरेख में अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में 16 वोट पड़े, जिनमें एक क्षेत्रीय विधायक का वोट भी रहा। भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय चुनाव के प्रबंधन के लिए एक 14 सदस्यीय टीम का गठन किया है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को इस टीम का समन्वयक बनाया गया है। टीम में श्री शेखावत सहित छह केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी, अश्विनी वैष्णव, सर्बानंद सोनोवाल, अर्जुन राम मेघवाल और डॉक्टर भारती पवार, भाजपा के तीन राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े, सीटी रवि और तरुण चुग, भाजपा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्रीमती डी के अरुणा, पार्टी के राष्ट्रीय सचिव ऋतुराज सिन्हा, भाजपा महिला मोर्चा की अध्यक्ष श्रीमती वनथी श्रीनिवासन, भाजपा के प्रवक्ता डॉक्टर संबित पात्रा और पार्टी की असम इकाई के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजदीप रॉय शामिल किए गए हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।